तो ये वाला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, ये एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। बहुत सारे बच्चों को मिसकंसेप्शन होता है कि रेडियो एक्टिव जो होती है Radioactivity डीके, उस डीके में जो निगेटिवली चार्ज इमिटेड इलेक्ट्रॉन्स होता है वो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन होता है। जैसे ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के बाहर जो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है आउटर वाला, इससे न्यूक्लियस में जो इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियर प्रोसेस में जो इलेक्ट्रॉन इमिट होता है वो ये वाला इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, ठीक है। एक्चुअली जो न्यूक्लियस है उसके अंदर बात करो, न्यूक्लियस के अंदर क्या है, न्यूक्लियस के अंदर अभी मैं मानता हूँ प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स हैं, ठीक है। तो अगर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं तो एक्चुअली जब इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियर प्रोसेस में इमिट होता है तो एक न्यूट्रॉन जो है वो टूटता है प्रोटॉन प्लस यहाँ से इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, और प्लस यहाँ से एंटी न्यूट्रिनो, ठीक ना। ये प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रॉन प्लस यहाँ से एंटी एंटी न्यूट्रिनो, ठीक ना। तो एंटी न्यूट्रिनो एक न्यूट्रॉन जो है वो ऐसे ब्रेक होता है, न्यूक्लियस के अंदर की बात कर रहा हूँ। तो ये एक न्यूट्रॉन जो है डीके होता है प्रोटॉन में, और न्यू यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है, ये वाली जो इलेक्ट्रॉन है ये बाहर आता है न्यूक्लियस से न्यूक्लियर रिएक्शन में। तो electron produce as a result of decay of neutron inside the nucleus, मतलब ए ऑप्शन सही है। Electron result of collision between, ये गलत है, ठीक है। Electron orbiting the nucleus, orbiting वाला कभी नहीं होता, इनसाइड द न्यूक्लियस तो इलेक्ट्रॉन ही नहीं होता है। तो ये जो ए ऑप्शन है वो सही है।